तो दोस्तो PC विल्ट करने का मन हमें से बहुत सरे लोगों के मन में होता है लेकिन हमें ये पता नहीं होता कि यार कौनसी कौनसी कंपोनेंट्स है जो एक PC को अच्छा बनाते हैं और कुछ-कुछ लोग ऐसे भी है जिसको budget fixed है मेरे को 20,000 रुपए के अंदर अंदर एक PC बनान और बहुत इंट्रेस्टिंग होने वाला ये वीडियो अंद तक दिखें वीडियो को तो दोस्तों डूंट वस्तिकने टाइम लेट्स गेट स्टाटेट सबसे पहला बात है प्रोसेसर क्योंकि प्रोसेसर अगर अच्छा होगा तो आपके सारे काम अच्छा हो जाएगा अगर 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 मैक्सिमम स्टिक की बात करो तो फोट जीगार्स तक यह चले जाते हैं अब दोस्तों जिसको गेमिंग खेलना है या फिर जो लोग एडिटिंग के लिए इसको लेना पसंद करोगे उनके बारे हैं बात करने जा रहा है तो आपको ग्राफिक्स कड जरूर पर देखने को मिल जाता है जो काफी पावरफुल ग्राफिक्स कड है दोस्तों और दोस्तों बात करते हैं इसका रैम के बारे में 64GB तक रैम आप पर लगवा सकते हो मेरे हिसाब से AMD Ryzen 3 3200G का जो प्रोसेसर है आपके लिए बड़ी कमाल के प्रोसेसर होने वाले है आप इस अच्छा मदरबोर्ड होना भी जरूरी है मदरबोर्ड के लिए मैं आपको पतल दो दोस्तों GIGABYTE AMD A320 आप जरूर यूज़ कर सकते हो बहुत ही अच्छा मदरबोर्ड होता है दोस्तों क्योंकि जो जो डिकार्मेंट के बारा है मैंने अभी तक बाते की प्रोसेसर के मान ही है कि यहां पर आपको dual channel memory का option देखने को मिल जाते हैं साथ ही साथ आप इससे multiple display भी यूज़ कर सकते हो इसका भी option इसमें दे रखे हैं तो दोस्तों आप जरूर जिगाबैट AMD A320 के तरफ जा सकते हो बड़ी ही powerful motherboard यह है दोस्तों आप जिस पर बात करेंगे उसका नाम है RAM बजार में आपको काफी सार RAM में जाएगा 4GB, 8GB, 12GB, 16GB लेकिन मैं बताओ दोस्तों minimum आपको 8GB चुनना है अगर आपको एक अच्छी PC बनाना है तो अब आप कौनसी brand कर ले मैं आप बताओ दोस्तों minimum HyperX Fudy का आप ले सकते हैं या फिर वेगन LPX का आप ले सकते हो दोनों है, 32MHz की power आपको दोनों में दिख जाएगा लेकिन वेगन LPX का एक खास बात यही है कि इसमें एक aluminium coating दे रखे हैं जिसका कारणी heat बिलकुल नहीं होता है और अगर होता भी है बहुत कम होता है वो आपको speed में कोई भी फरक नजार नहीं आएगा सो आप वेगन से LPX या पिर HyperX 4D के तरफ दोनों में किसी को भी आप आप बाई कर सकते हैं बहुत अच्छी RAM है दोस्तों आप बात करते हैं storage के बारे में ठीक है कुछ लोग सोचते हैं कि HDD लगाए जिसका नाम है hard, dig, stripes कुछ लोग सोचते हैं कि SSD लगाना है जिसका नाम है solid state drive ठीक है तो मैं आज आपको बदाना हूँ दोस्तों solid state drive यानी SSD के बारे में क्योंकि यह दीखने में बहुत छोटा होता है HD के मामने में और price भी बहुत कम होता है ठीक है क्योंकि हमारे budget बस 20,000 रुपए के आसपास ही है तो हम यहाँ पर लगाने वाले है HP, SSD, S700 को जिसक HP के बारे में और कुछ तो नहीं बोलना है बहुत ही बरा एक brand है तो अब जरूर HP, SSD, S700 के तरफ जा सकते हो बड़ी ही अच्छी एक storage quality आपको यह provide कर देगा दोस्तों और बड़ी ही fast होता है SSD, HDT के मामने में तो दोस्तों जितना भी चीज़ों के बारे मैं अभी तक बाते के और आगे करूंगा सबका link मैं description पर दे रखा हूँ अब जरूर जाके check out कर सकते हो तो दोस्तों अब बात करते है cabinet के बारे में ठीक है क्योंकि इन सब चीज़ों को fit करने के लिए आपको cabinet के ज़रुरत होग जिसका market price है 899 रुपीज आप उसको use कर सकते हो और आप बना सकते हो एक अच्छी खासी PC एक powerful PC अपने लिए या फिर अपने घरवाल हो या फिर किसी और के लिए तो दोस्तों यही था आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा informative लगा होगा अगर वीडियो अच्छा कर अपने दोस्तों के साथ और उनको help करो एक अच्छी खासी PC बिल्ट करने के लिए दोस्तों फिर आल वीडियो में इतना ही देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया मिलते आपसे एक नया वीडियो में नया कोई topic को लेकर तब तक के लिए जय हिंद वंदे मातर भारत माता की जये, stay home, stay safe